हाँ जी भाई, सबसे पहले तो आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए कि 15 अप्रैल से, कब से? 15 अप्रैल से ये अनअकैडमी पे Lakshya Belgaum नाम का air force X Y complete batch course शुरू हुआ है 2021 के लिए। तो आपको भी पता है कि फिलहाल एयरफोर्स का जो एग्जाम है वो टल चुका है, तो बहुत से अभी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम की जो तैयारी है वो बेहतर नहीं हो पाई है, ठीक है। तो उनके लिए ये कंप्लीट बैच कोर्स एक बार फिर से शुरू किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं टॉप आपके एजुकेटर हैं रामस्वरूप ज्ञानी सर है, मयंक सर हैं, ठीक है, सर में धर्मदेव मिश्रा सर हैं, आपका प्रियंक प्रभात सर हैं। तो यहाँ पे ये टॉप एजुकेटर मिलकर के आपके ये कंप्लीट बैच कोर्स एक बार फिर से शुरू किए हैं। तो आप फटाफट आपको करना क्या है, जाकर के अपने आपको अनअकैडमी पे इनरोल कर लो और प्लस कोर्सेज बाय करके ये बैच कोर्स ज्वाइन कर लो अगर अभी से भी बेहतर तैयारी करनी है एयरफोर्स के एग्जाम की। और साथ में जो मुझे एनडीए के कैंडिडेट देख रहे हैं मैं उन्हें बता दूं कि ये एनडीए सेकंड के लिए ही एक और नया बैच कोर्स लॉन्च हुआ है जिसका नाम है SANKALP NDA two complete batch course है। ये आप देख सकते हैं सिक्स मंथ का डिटेल कोर्स है और इसका स्टार्ट डेट जो है वो आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल है, पच्चीस अप्रैल से शुरू हो चुका है और इसका एंड डेट है थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त। तो आपको कुछ नहीं करना है, फटाफट जाकर के अपने आपको अनअकैडमी पे इनरोल करो। और एक चीज़ यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर हैं इस बैच कोर्स में, ठीक है, जिसमें अर्पित सर हैं, आपके कार्तिकेय सर हैं, अनीस सर हैं, रेशमा मैम है, ठीक है, पुरलब सर हैं और मयंक सर हैं। तो कुछ नहीं करना है, अनअकैडमी पे अपने आप को इनरोल करो, जाकर के प्लस कोर्सेज बाई करो और जो बैच आपको परफेक्ट लगता है, जिसे आपको लगे कि हाँ इस बैच कोर्स से हमारी तैयारी बेहतर से बेहतर हो सकती है, उसे आप फटाफट ज्वाइन कर लो। तो आपको करना है कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी ऐप का लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाकर के उसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद अपने आपको उस पर रजिस्टर कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन के दौरान रेफरल कोड में आप Standup Classes जरूर यूज कर लीजिएगा, क्योंकि इन टॉप एजुकेटर की स्पेशल क्लासेस भी चलती हैं। तो रेफरल कोड यूज करने के बाद आप वो क्लासेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देख पाएंगे। और साथ में जब कभी भी आप ये प्लान लेते हैं प्लस कोर्सेज का, ठीक है, छः महीने, तीन महीने, एक महीने का, तो उस पर आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो फटाफट जाकर के अपने आपको अनअकैडमी पर इनरोल करो और अपनी तैयारी बेहतर करना शुरू कर दो। चलिए क्लास की तरफ चलते हैं। सो हेलो दोस्तों, जय हिंद, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का Standup Classes में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखेगा, वरना काफ़ी सारी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आप मिस कर जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपके जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल हैं आज उन्हें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आप हमेशा ये पूछते रहते हो सर बताइए कि जो नेवी की सर्विस होती है वो कितने साल की होती है, हम कितने साल में छोड़ सकते हैं, साथ में जो Ex-serviceman कोटा होता है उसका बेनिफिट्स क्या होता है, मतलब छोड़ने के बाद जो Ex-serviceman कोटा मिलता है सर्विस छोड़ने के बाद उसका क्या बेनिफिट होता है, साथ में पेंशन कितनी मिलती है जो है सर्विस के बाद में। तो सब कुछ यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं, आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, पूरा क्लियर कट सब कुछ बताऊंगा। तो आप सभी से सबसे पहले एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए और साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही नई नई वीडियोज़ मैं हमेशा लेकर के आता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं सब कुछ डिटेल में जानना। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि सर्विस कितने साल की होती है नेवी की, ठीक है, क्योंकि आपका यह हमेशा से सवाल रहा है कि सर जैसे मान लीजिए कि यदि हम नेवी ज्वाइन कर लेते हैं और यदि हमें जो है जॉब पसंद नहीं आती है तो मैं छोड़ना चाहूँ तो कब छोड़ सकता हूँ, ठीक है, और साथ में अगर मैं बना रहना चाहूँ नेवी के साथ में तो कितने साल तक बना रह सकता हूँ।
तो यदि आप छोड़ना चाहो जॉब, जैसे आप नेवी ज्वाइन कर लेते हो, उसके बाद यदि आप जॉब छोड़ना चाहते हो तो आप दो साल के अंदर आसानी से जॉब छोड़ सकते हो, नौकरी छोड़ सकते हो। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा यदि आप दो साल के अंदर छोड़ते हो, ना ही आपको Ex-serviceman कोटा मिलेगा और साथ में ना ही कोई पेंशन मिलेगी आपको, ठीक है। मतलब किसी भी प्रकार का कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा नेवी की तरफ से। अब यदि बात करते हैं, यदि आप दो साल के बाद जो है नेवी छोड़ना चाहो तो आप इतनी आसानी से बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हो, नेवी आपको छोड़ने नहीं देगी। यदि मतलब ऐसा नहीं है कि छोड़ ही नहीं सकते हो, छोड़ सकते हो, लेकिन बहुत लंबे प्रोसेस हैं उसके, ठीक है। काफ़ी सारे डॉक्यूमेंटेशन वर्क करने होते हैं तब जाकर के नेवी आपको छोड़ती है, क्योंकि इतनी आसानी से जो है कोई, आप खुद सोचो कि एक कंपनी में आप बेस्ट एम्प्लॉय हो जाते हो और वो कंपनी आपको इतनी आसानी से तो छोड़ नहीं सकती है। तो अब दूसरी चीज़ हम बात करते हैं जो है कि कितनी जो है सर्विस कितनी होती है navy S S R double A और एम आर की, ठीक है, ताकि उस एज पे आप जो है जब ये सर्विस छोड़ो तो आपको Ex-serviceman कोटा का भी बेनिफिट मिले और साथ में पेंशन भी मिले। तो यदि बात कर लें आप डबल ए में जाते हो, ठीक है, यदि आप डबल ए में जाते हो तो डबल ए के लिए बीस साल, कितने साल, आप बीस साल अपने आप को सर्व करो नेवी में, ठीक है, डबल ए में। फिर आप जब जॉब छोड़ोगे तो आपको Ex-serviceman कोटा का भी बेनिफिट मिलेगा और साथ में पेंशन भी मिलेगा। और वहीं बात कर लें एस एस आर और एम आर वालों के लिए, ठीक है, एस एस आर और एम आर वालों के लिए तो इनकी कितनी होती है, इनकी होती है पंद्रह साल, ठीक है, कितनी होती है, पंद्रह साल होती है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का यदि ये सवाल होगा कि सर यदि हम जॉब नहीं छोड़ना चाहें और आगे तक कंटिन्यू करना चाहें तो कितने साल तक आप जो है कंटिन्यू कर सकते हैं, किस उम्र तक आप कंटिन्यू कर सकते हैं, तो आप 57 ईयर्स तक जो है कंटिन्यू कर सकते हैं नेवी के साथ में। अप टू कितने साल तक, 57 साल तक, ठीक है, 57 ईयर्स तक, अपनी अपने उम्र की मैं बता रहा हूँ, ठीक है, आपके अपने उम्र की आप जो है जब तक सत्तावन साल के नहीं हो जाते तब तक आप जो है नेवी में कंटिन्यू कर सकते हो। तो अब बात करते हैं जो है कि जब आप सर्विस छोड़ते हो तो पेंशन किस रूप में आपको मिलता है, ठीक है, तो पेंशन किस रूप में मिलता है, तो सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जब आप जो है सर्विस छोड़ते हो तो अलग-अलग ग्रेड होता है जो है सैलरी का, आपको पता होगा। तो उस समय आप जिस ग्रेड में रहते हो ना, तो आपकी जितनी पे आउट होती है, आपकी जितनी सैलरी होती है, उसका हाफ आपको पेंशन मिलता है। कितना मिलता है आपको, हाफ उसका जो है पेंशन मिलता है और साथ में कुछ डीए वगैरह भी मिलता है, ठीक है, साथ में क्या मिलता है, डीए भी मिलता है। अब जो है एक चीज़, ये चीज़ तो मैंने आपको बता दिया कि जो पेंशन है वो आपके रैंक के अकॉर्डिंग मिलता है, और साथ साथ में जो है आपको एक फ़ायदा यहाँ पे और देखने को मिल जाता है, वो है आपका Ex-serviceman बेनिफिट मिलता है। क्या मिलता है, Ex-serviceman बेनिफिट आपको मिलता है। और ये Ex-serviceman बेनिफिट है क्या, इसको ध्यान से समझिएगा। देखिए क्या होता है ना कि जब आप बीस साल या फिर पंद्रह साल बाद नेवी में सर्व करके बाहर आते हो तो आपकी जो उम्र है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती है। जैसे आप मान लीजिए आप अट्ठारह साल पे गए और पंद्रह साल बाद आओगे तो अट्ठारह पंद्रह कितना होता है, लगभग तैंतीस साल होता है, ठीक है। तो जब आप बाहर आओगे, ठीक है, तो आपकी उम्र होगी तैंतीस साल। तो आप इस उम्र में जो है शायद ही कोई गवर्नमेंट जॉब कर पाओ सिविल वगैरह में, तो आप शायद ही कर पाओ। तो इसलिए क्या होता है ना, नेवी आपको Ex-serviceman कोटा देती है। तो इसके फ़ायदे ये होते हैं कि आप कोई भी जो है वैकेंसी अपने उम्र तक, मतलब अट्ठारह से लेकर के उस जो है तीस के बीच तक जो भी वैकेंसीज आपको मिलेंगी आप आसानी से उसमें फॉर्म डाल सकते हो, ठीक है। अट्ठारह से अब जिस एज में आप जो है ज्वाइन की रहोगे आपका एज वहीं से कंटिन्यू होता है, वहीं से माना जाता है। तो सबसे पहला बेनिफिट तो आपको Ex-serviceman कोटा का ये मिल जाता है कि आप जो है कम से कम एज की कोई भी वैकेंसी जो जो गवर्नमेंटेड हो, सिविल की हो, वो आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अब दूसरा फायदा क्या होता है Ex-serviceman कोटा का, देखिएगा। सबसे पहले Ex-serviceman कोटा जितनी भी जितनी भी वैकेंसीज गवर्नमेंट वैकेंसीज निकलती हैं, सरकारी जॉब्स निकलते हैं सिविल के, उसमें अलग से Ex-serviceman के लिए सीट होती है, ठीक है। जो अलग से जो है Ex-serviceman कोटा सीट होती है, तो वहाँ पे जो आपके मेरिट बनते हैं ना भाई बेहद कम बनते हैं। मैंने खुद जो है तीन चार सर्विसमैन को देखा, सॉरी मतलब Ex-serviceman वालों को जो है देखा कि उनकी जो मेरिट है ना भाई तीस परसेंट चालीस परसेंट पे उनकी मेरिट बनती है। तो आप आसानी से जॉब ले सकते हो, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। नेवी के बाद यदि आप नौकरी करना चाहो किसी भी ब्रांच में जो है सिविल में, आप आसानी से जॉब ले सकते हो। आप खुद सोचो Ex-serviceman के लिए तीस से चालीस परसेंट जो है मेरिट रखी जाती है एग्जाम की, ठीक है। तो आसानी से सबसे ये यही आपका सबसे बड़ा बेनिफिट है Ex-serviceman का, ठीक है, Ex-serviceman कोटा का। अब उसके बाद बात करते हैं जो है कि यदि आप नेवी ज्वाइन करने के बाद यदि आप मर्चेंट नेवी ज्वाइन करते हो, जैसे नेवी आपने ज्वाइन कर लिया और छोड़ दिया, ठीक है, पंद्रह साल बीस साल बाद, उसके बाद जब आप मर्चेंट नेवी ज्वाइन करते हो तो आपको वहाँ पे सबसे ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। आप आसानी से जो है नेवी छोड़ने के बाद आप मर्चेंट नेवी ज्वाइन कर सकते हो। और भाई सैलरी की यदि बात कर लेना, दो से तीन लाख सैलरी आपको मिलती है। लेकिन यहाँ पे एक शर्त है कि आप टेक्निकल ब्रांच के जो है उसमें रहे हो, ठीक है, नेवी में आप टेक्निकल ब्रांच में रहे हो तभी आप जो है मर्चेंट नेवी ज्वाइन कर सकते हो। और अच्छे खासे पद पे जो आपको मर्चेंट नेवी ज्वाइन कराया जाता है और दो से तीन लाख रुपए आपको जो है मंथली आपकी सैलरी होती है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं। यदि अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, मैंने सारे आपके डाउट क्लियर कर दिए हैं, ठीक है, कि सर्विस कितने साल की होती है ये भी मैंने आपको बता दिया। S S R M R के लिए पंद्रह साल, ठीक है, और डबल ए के लिए बीस साल। और यदि आप कंटिन्यू करना चाहो तो फिफ्टी सेवन ईयर्स तक आप जो है नेवी के साथ में कंटिन्यू कर सकते हो। और Ex-serviceman कोटा का बेनिफिट भी मैंने आपको बता दिया, बहुत सारे बेनिफिट हैं, एक दो बेनिफिट नहीं है कि मैं आपको समझाऊं, ठीक है। हॉस्पिटलिटी वगैरह भी सब कुछ भाई, मतलब जॉब छोड़ने के बाद सब कुछ फ्री मिलता है, ठीक है। और पेंशन की तो मैंने आपको बता ही दिया कि उस समय उस ग्रेड के अकॉर्डिंग जितनी आपकी सैलरी होगी, ठीक है, उसके हाफ आपको क्या मिलेगा, आपको पेंशन मिलेगा और साथ में कुछ डीए वगैरह भी मिलेगा। तो अभी भी कोई डाउट है आपका तो प्लीज़ आप कमेंट जरूर करिएगा, मैं आपके डाउट जो है क्लियर करने का प्रयास करूँगा, आपके जो है आंसर्स जरूर दूंगा। और साथ में वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक बार फिर से कहता हूँ कि लाइक कर दीजिए, इसे अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इसके बारे में डिटेल में जान सकें। और साथ में चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही नई नई वीडियोस डेली देखने के लिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।